स्वागता आपका बीजेपत्थ डिफेंस अकेडमी पालपूर में मेरा नाम अमित कुमार है और मैं आपके लिए लेकर आया हूँ reasoning की class जिसमें आपको आज blood relation के कुछ important question को अभेर साथ discuss करने के लिए first question आपके सामने ये रहा question दिया गया है जिसमें p क्यो का भाई है p क्यो का भाई है इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर कोई male होगा तो उसको हम एक box में और ऐसे करके denote करेंगे अगर कोई female आएगी female को हम ऐसे circle बना कर minus sign लिगा कर denote करेंगे कोई husband और wife husband और wife के relation को show करना होगा तो आपने उसको इस तरह से denote करना है कोई brother and sister का relation होगा तो उसको आपने इस तरह से show करना है चलिए देखते हैं first question में क्या दिया गया है question दिया गया है कि p क्यो का भाई है p क्यो का भाई है मतलब p का gender यहाँ पर clear है लेकिन क्यो का gender आपको पता नहीं है p क्यो का भाई है r क्यो की मा है यहाँ मा नहीं मा आएगा यहाँ पर आपका मा आएगा r क्यो की मा है r आगे क्यो की मा आगे बोल रहा है s r का पिता है s r का पिता है s आ गये यहाँ पर r का पिता यह बोल रहा है t s की मा है यहां भी मा आएगा T S की मा है T S की मा है T S की मा है यह बताईए कि यह बताईए कि P का T से क्या संबंद है P का T से क्या संबंद है P का relation पूछ रहा है T के साथ ठीक है P का relation पूछ रहा है T के साथ first option है यहां पर grand daughter second option है great grand son third option है यहां रहेगा पोता last option रहेगा grand mother P का relation पूछ रहा है T के साथ तो P यहां पर T का great grand son रहेगा option number B इस question का बिल्कुल सही answer हो जाएगा first question का option number B बिल्कुल सही answer हो जाएगा चलिए next question question number second आपके सामने यह रहा question दिया गया है कि A is A is B's daughter मतलब की A B की पुत्री है A B की पुत्री है question में दिया है A B की पुत्री है A पुत्री है किसकी B की यहां पर आपको A का gender clear है आगे बोल रहा है B C की मा है यहां पर मा आएगा B C की मा है B जो है वो C की मा है मतलब यहां पर B का gender clear हो गया है आगे बोल रहा है D C का भाई है D जो है वो C का भाई है question में दिया गया है D C का भाई है यह बताईए कि D का A से क्या रिस्ता है D का रिस्ता पूछ रहा है A से तो D तो यहां पर question में भाई हुआ यह का तो D क्या हुआ यहां पर भाई यानि कि option number B option number C इस question का बिल्कुल सही answer हो जाएगा question number third question number second option number third इसका बिल्कुल सही हो जाएगा चलिए next question question number third देखते हैं इसमें क्या दिया गया है A is B's brother मतलब B का भाई है A B का भाई है A C is D's father D का पिता है C D का पिता है C इस line को भी छोड़ देंगे क्योंकि यहां पर D और C की बात नहीं की गई है B की माता है E B की माता आगे यहां पर E E को बोला गया है कि वो B की माता है आगे बोल रहा है A और D भाई है A और D आपस में भाई है मतलब दोनों का जेंडर यहां पर clear है और जो line छोड़ी थी यहां पर कि D का पिता है C वो यहां clear हो जाएगा D का पिता है C, ये तभी possible है, जब C और E आपस में husband wife होगे, आगे बोल रहा है, तो E का C से क्या relation है, तो E का C से क्या relation है, आपसे ये पूछ रहा है, E का relation पूछ रहा है C के साथ, तो E इसकी wife होगी, यानि के पतनी, तो option number D, इस question का बिल्कु सही answer हो जाएगा, question number third का option number D, बिल्कु सही हो जाएगा, चलिए next question, question number fourth आपके सामने ये रहा, question में क्या बोला गया है, कि B की बहन है, B की बहन है A, B की बहन है A, A का gender आँक ले रहा है, आगे वो रहा है, C का भाई है B, C का भाई है B, question में B का gender भी कलेर हो गया, आगे वो रहा है कि D का पुत्तर है C, D का पुत्तर है C, sorry, यहाँ पर D का पुत्तर होगा C, तो यहाँ पर C का gender कलेर है, आगे वो रहा है, D का A से A के साथ क्या रिस्ता है, D का रिस्ता पूछ रहा है A के साथ, ठीक है, D का रिस्ता पूछ रहा है A के साथ, D का पुत्तर है C, तो D का A से क्या रिस्ता है, option आपके सामने यह हैं, first option है mother, second option है daughter यानि की पुत्तरी, third option है पुत्तर, और last option है, cha-cha, तो यहां पर D, A का या तो mother होगी, या तो father होगा, लेकिन question के according इसका सही answer हो जाएगा, आपका option number A, option number A, इस question का बिलकुल सही answer हो जाएगा, option number A, इस question का बिलकुल सही answer हो जाएगा, ठीक है, जिसमें दिया गया है, mother, next question, question number 5 आपके सामने ये रहा, तो जिसकी को भी ट्राएगाना जल्दी से answer करके, comment box में comment करके बता सकता है, कि question number 5 का बिलकुल सही answer क्या रहने बाला है, चलिए, हम देखते हैं कि इस question को कैसे करेंगे, A का भाई है B, A का भाई होगा B, A का भाई है B, आगे वो रहा है, जिसकी एकलोती बेहन C की माता है, जिसकी एकलोती बेहन, ठीक है, एकलोती बेहन C की माता है, C की माता है, एकलोती बेहन, जिसकी एकलोती बेहन है, मतलोती जिसकी एकलोती बेहन C की माता है, माता आजाएगी, D, मा की और से, D, मा की और से, C की नानी है, ठीक है, मा की और से, यहाँ इसकी मा आएगी, ठीक है, मा की और से, C की नानी है, C की नानी, यानि के आपका यहाँ आएगा D, यहाँ आजाएगा D, D के साथ A का क्या रिस्ता है, D के साथ A का रिस्ता, तो बही आएगा मेरे पही सेम ही आंसर आजाएगा ठीक है सेम ही आंसर आएगा इस question का है यानि कि इस question का सही answer हो जाएगा daughter यानि कि पुत्री D का A से क्या रिस्ता है D का रिस्ता पूछ रहा है A से इस question में इसका सही answer B हो जाएगा ठीक है इस question का सही answer क्या हो जाएगा B हो जाएगा next question आपके सामने ये रहा A और B बहने है A और B बहने है A और B आपस में क्या आएंगी यहां पर बहने आ गई दोनों A और B बहने है R और S भाई है R और S आपस में भाई होंगे A की बेटी R की बेहन है A की बेटी यहां जो आएगी A की जो बेटी होगी ठीक है यहां आगे इसकी बेटी A की बेटी R की बेहन है यानि कि यहां R आएगा और R और S आपस में भाई है R और S आपस में भाई दिये गए है ठीक है आगे बोल रहा है B का S से क्या संबंद है B का संबंद बोल रहा है S से क्या होगा मतलब B S की क्या लगती है ठीक है देखो मदर तो होगी नहीं क्योंकि मदर यहां पर A है ठीक है मदर तो होगी नहीं दूसरा उपसन था दादी तो दादी भी नहीं हो सकता है ना ही, तो बहन होगा, तो आंटी इस question का बिलकुल सही answer हो जाएगा, आंटी इस question का बिलकुल सही answer हो जाएगा, next question, next question, question number seven, आपके सामने ये रहा, question में दिया गया है कि E B की बेहन है, E किसकी बेहन है, B की, E B की बेहन है, तो E का gender यहां के ले रहे, आगे दिया है कि A, C का पिता है, A जो है, वो C का पिता है, लेकिन इस line को भी hold करते हैं, B, C का पुत्र है, B जो है वो C का पुत्तर है ठीक है B जो है वो C का पुत्तर है और A C का पिता है A आ जाएगा यहाँ पर A जो है वो C का पिता है Q में दिया है तब A का E से क्या relation है A का relation पूछ रहा है C के साथ ठीक है तो इस काएगा grandfather ठीक है grandfather इस question का यानि कि दादा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा question number 7 का दादा यानि कि grand father next question question number 8 आपके सामने यह रहा चलिए देखते हैं इस question में क्या करना है A, B का भाई है A किसका भाई है यहाँ पर B का A, B का भाई है C, A की माँ है C, आगे यहाँ पर A की मा D, C का पिता है D, आजाएगा C का पिता D, आजाएगा question के coding C का पिता आगे बोल रहा है E, B का पुत्तर है E, जो है वो B का पुत्तर आजाएगा यहाँ पर E, B का पुत्तर है तो यह बताईए कि A, D का क्या संबंद है question में आपसे पूछ रहा है तो बताईए कि A से D का क्या संबंद है A के साथ संबंद बताना है D का A के साथ संबंद बताना है D का क्या लगता है तो sun A से D का क्या रिस्ता है A से D का क्या रिस्ता है D, A का क्या लगता है sun तो होगा नहीं तो grandfather हो जाएगा फिर, तो इस question का सही answer होगा, option number C, grandfather, अगर question में ऐसे पूछा होता, कि A, C से किस, sorry, A, D का क्या लगता है, तो आपका सही answer हो जाता है, यहाँ पर grandson, लेकिन question में पूछा है, कि D का A से क्या relation है, तो आपका सही answer हो जाएगा, grandfather, my father, चलिए next question, question number 9, आपके सामने यह रहा, question दिया गया है कि B, D की माँ है, B, D की माँ है, और C, D का भाई है, C, D का भाई, C किसका भाई है, यहाँ पर, D का, यह question में given दिया गया है, C, D का भाई है, H, E की बेटी है, H, जो है, वो E की बेटी है, question में दिया है, लेकिन इस line को भी hold रखेंगे, जबकि D, E की पतनी, ठीक है, जबकि D, E की पतनी है, यह आएगा यहाँ पर, जबकि D, E की पतनी है, D किसकी पतनी है, E की, मतलि यह दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, husband, wife हो जाएंगे, question के according, जो line छोड़ी थी, कि H, E की बेटी है, H, जो है, वो E की बेटी है, जबकि H, E की बेटी है, यह question में दिया है, आपसे पूछ रहा है question में, तब बताईए, E और C में क्या संबंध है, E और C में संबंध पूछ रहा है आपसे, ठीक है, इनमें संबंध क्या है, father in law, नहीं हो सकता क्योंकि दोनों same generation के है, uncle भी नहीं हो सकता, क्योंकि दोनों same ही generation के है, यह भी गलत हो जाएगा, ठीक है, brother, brother की बात करेंगे, तो brother भी नहीं हो सकता है, ठीक है, तो brother in law, यानि कि option number B, इस question का बिलकुल सही answer हो जाएगा, next question, आपके सामने यह रहा, question दिया है, कि A, D का भाई है, question में है, A, D का भाई है, यह मतलब हुआ इसका, आगे बोला है, D, B का पिता है, D किसका पिता है, B का, D, B का पिता है, D आगे यहाँ पिता, B का, आगे बोल रहा है कि B और C बहने है, B और C आपस में दोनों बहने हैं, मतलब दोनों के gender आँक ले रहे हैं, तो A का C से क्या संबंध है, यह बोल रहा है, A का relation पूछ रहा है, C के साथ, A का C से क्या संबंध है, यह पूछ रहा है आपसे, first option है आपका son son तो होगा नहीं father भी नहीं होगा क्योंकि father इसका D है next है grandson यह भी नहीं हो सकता है क्योंकि दो generation के बीच grandson आएगा नहीं last option है आपका uncle यानि के चाचा तो यह विल्कुल सही आपका answer हो जाएगा option number D चलिए next question देखते हैं question दिया है कि A B की बेहन है A B की बेहन है A बेहन है किसकी B की यह चीज़ आपको given है आगे वोर रहा है कि C B की माता है C जो है वो B की माता है question में दिया है D C का पिता है D जो है वो C का पिता है मतलब D आपका यहां आजाएगा आगे वो रहा है कि E D की माता है E आगे इसकी माता E D की माता है तब A का D से क्या संबंद है A का D से क्या संबंद है ये पूछ रहा है आपसे ठीक है A का D से क्या संबंद है ये पूछ रहा है आपसे A का संबंद पूछ रहा है तो Grandfather तो होगा नहीं क्योंकि A का संबंद पूछ रहा है ना कि D का संबंद तो मतलब first option आपका यहां पर गलत हो जाएगा grand mother भी नहीं हो सकता यह भी गलत हो जाएगा daughter भी नहीं होगा तो grand daughter बिल्कुल सही हो जाएगा यानि कि option number D is question का बिल्कुल सही answer हो जाएगा option number D इस question का बिल्कुल सही answer हो जाएगा चलिए next question question number 12 आपके सामने यह रहा इसको देखते हैं कि question में क्या दिया गया है question number 12 में आपको दिया गया है कि A का भाई F है ठीक है A का भाई F है यह question में आपको दिया है A की पुत्री C है A की पुत्री C है यह भी आपको देखे रखा है F की बेहन K है F की बेहन आ जाएगी यहां पर K F की बेहन K है C का भाई G है C का भाई C का भाई आ गया यहां पर G यह भी आपको देखे रखा है G का चाचा कौन है यह पूछ रहा है आपसे तो G का चाच्चा मेरे भाई F ही आएगा यहाँ पर तो इस question का सही answer हो जाएगा option number D, F चलिए next question question number 13 आपके सामने यह रहा question क्या है? चलिए देखते हैं A, B का भाई है A भाई है किसका? B का यह आपको दे के रखा है C, A का पिता है C आगया यहाँ पर A का पिता यह भी आपको दे रहा है question में D, C की बहन है D जो है वो C की बहन है यह भी question में दे के रखा है और E, D की माता है E जो है वो D की माता है B का C से क्या संबंद है यह पूछ रहा है question में B का संबंद पूछ रहा है D के साथ B का E से क्या संबंद है B का E से संबंद पूछ रहा है आप से ठीक है B का कि B E से किस प्रकार सबंदीत है चार उप्सन आपके सावने गिवन है फर्स्ट उप्सन है आपका फर्स्ट उप्सन था यहाँ पर ग्रांड डोटर यानि के नातिन second option है great grand daughter यानि के पर नातिन third option है दादी last option है उत्री तो इसका सही answer हो जाएगा question का नातिन यानि के grand daughter grand daughter इस question का बिल्कुल सही answer हो जाएगा option number option number a इस question का बिल्कुल सही answer हो जाएगा next question question number 14 question दिया है कि a c का पिता है a पिता है किसका c का question के according a पिता है c का और d b का बेटा है d जो है वो b का बेटा है तो इस लाइन को भी hold रखते हैं आगे बोल रहा है कि e a का भाई है e जो है वो a का भाई है question के according e a का भाई है यदि c d की बेहन है c d की बेहन है c आएगी यहाँ पर d की बेहन है और जो लाइन छोड़ी थी यहाँ पर और d b का बेटा है d जो है वो b का बेटा है कब पोसिवल है यह जब b a की wife होगी तब पोसिवल है क्योंकि यह a के ही बच्चे है ठीक है तो यह दुनों आपस में husband wife कहलाएंगे चलिए देखते हैं question में पूछ रहा है क्या तो b का e के साथ क्या संबंद है sister in law first option है भाबी तो यही आपका सही आंसर हो जाएगा यानि कि option number a इस question का बिलकुल सही आंसर हैगा भाबी चलिए next question question number 15 यह रहापके सामने question दिया है कि c b की पतनी है c b की पतनी है मतलि यह दोनों आपस में husband wife हो जाएंगे e c का बेटा है e c का बेटा है a b का भाई a b का भाई b का भाई आ जाएगा यहां पर a और d का पता है यह question में दे रहा है आपको ठीक है a b का भाई है और d का पता d का पता आएगा यहां पर a ठीक है न आगे बोल रहा है कि e का d के साथ क्या संबंद है e का d के साथ संबंद पूछ रहा है तो आपस में यह दोनों क्या होगे cousin होगे यानि के चचेरे भाई option number d इस question का बिलकुल सही answer हो जाएगा option number d इस question का बिलकुल सही answer हो जाएगा next question question number 16 आपके सामने यह रहा चलिए देखते हैं इस question में क्या करेंगे जिस किसी को समझा गई है question अपना try करते रहिए फिर answer बाद में match कर लेना ठीक है question दिया गया कि mp का पुत्तर है mp का पुत्तर है question में यह चीज़ आपको given है mp का पुत्तर है क्यो पोत्री है क्यो की ठीक है मतलब की grand daughter of o ठीक है क्यो पोत्री है o की तो इस line को भी छोड़ देते है आगे देखो जो p का पती है जो p का पती है p का पती आएगा यहां पर यानि क्यो आगे यहां पर यहां पर आपका o आएगा ठीक है question की according क्यो की क्यो पोत्री है o की तो यहां पर आपका O आएगा ठीक है जो P का पती है मतलब यह आपका मेल होगा यह आपकी फीमेल होगी दोनों आपस में हजबन वाइफ होंगे ठीक है और O पोत्री है मतलब O आपका यहां आजाएगा फिर आगे बोल रहा है कि M का O से क्या संबंद है M का संबंद बोल रहा है O से M तो question में father ही आएगा न question के according इसका सही answer रहेगा option number D father son कैसे आ सकता है M का O से क्या संबंद है question में यह नहीं पूछा है कि O का A से क्या संबंद है अगर O का A से संबंद पूछा होता तो भी सं तो हो गए नहीं न तो question में यह गलत है इसका सही answer रहेगा option number D चलिए next question question number 17 check करते है question में क्या दिया गया question है आपके सामने की x और by भाई भाई है x और by आपस में भाई भाई है question में यह दिया है आगे वो रहा है कि r भाई का पिता है r भाई का पिता आजाएगा question के according next बोल रहा है कि s t का भाई ठीक है s t का भाई s जो है वो t का भाई है और x का मामा है और x का मामा है x का मामा कब हो सकता है जब s t का भाई है s किसका भाई है t का t का भाई आगे यहां पर s s t का भाई है मामा तभी हो सकता है जब यह इसकी मदर होगी और मदर का भाई इसका मामा लगे गएगा मतलब यह दोनों आपस में क्या हो जाएंगे husband wife हो जाएंगे r o t आगे वोर रहा है कि t का r से क्या संबंद है t का संबंद बताना है r से तो इसकी पतनी होगी यानि कि wife option number b इस question का बिलकुल सही answer हो जाएगा question number 18 आपके सामने ये है question क्या दिया गए चलिए देखते है question में है कि a b की बहन है a बहन है b की c b की माता है c b की माता है आगे वो रहा है कि d c का पिता है d आगे यहाँ पर c का पिता है e d की माता है e आएगी d की माता तो a से d का क्या संबंद है a से d का संबंद पूछ रहा है मतलब d a की क्या लगती है ठीक है तो d का संबंद मतलब grandfather आएगा option number b इस question का बिलकुल सही answer हो जाएगा क्योंकि इसका gender जो है वो पता है हमें ठीक है d का question में पूछा था की a से d का क्या संबंद है तो इसका d का संबंद पूछ रहा है a से d का संबंद ठीक है ना तो यहाँ पर आपका पुत्तरी नहीं होगा ठीक है तो इसका सही answer रहेगा आपका option number b चलिए 19 question आपके सामने यह रहा question में क्या दिया गया देखते है a b और c का पिता है a की क्या है पिता है किसका b और c का b का भी पिता है साथ में c का भी पिता है gender अभी पता नहीं है आगे वो रहा है कि b a का बेटा है b a का बेटा है मतलब इसका gender clear हो गया आपको ठीक है आगे वो रहा है लेकिन c a का बेटा नहीं है c a का बेटा नहीं है तो बेटी होगी मतलब इसका gender भी clear हो गया आगे वो रहा है कि c का a के साथ क्या संबंद है C का A के साथ क्या समद्ध है तो C इसकी बेटी है यानि के पुत्री है तो डोटर यानि के option number C इस question का बिल्कुल सही answer हो जाएगा आज के session का last question question number 20 आपके सामने ये रहा question है कि A B का पिता है A B का पिता है C B की पुत्री है C जो है वो B की पुत्री है मतलब यहाँ पर C का gender भी confirm है हमें आगे बोल रहा है कि D B का भाई है D जो है वो B का भाई है इसका gender भी clear है E A का पुत्र है E क्या है पुत्र है A का E पुत्र है E A का पुत्र है आगे बोल रहा है C और E के बीच क्या सम्बंद है C और A के बीच क्या सम्बंद है तो यह आपस में पिता और पुत्र है ठीक है क्यूस्चन में बोला गया था कि E A का पुत्र है E A का पुत्र है अच्यूस्चन में आपको यह बोला गया है कि इसके बीच का relation बताना है आपको C और E के बीच का relation बताना है ठीक है तो भतीच जाएगा यह तो confirm है भतीच जाएगा यहां पर तो option number C इस question का बिल्कुल सही answer हो जाएगा भतीच जाएगा और चाच्चा तो आज के session में इतने ही question थे यह आपके लिए एक best offer चल रहा है नवरात्रे special offer ठीक है जिसमें आपको एक special discount मिलेगा discount आपको 90% तक का off मिल सकता है तो जल्दी से अगर आप इसको purchase करना चाहते हैं तो www.bjpatheducation.com या direct contact कर सकते हैं दिये गए number पर इसमें आपको 400 plus practice set मिलेंगे जिसमें आपको math, reasoning, english और GK के question देखने को मेर सकते हैं तो जल्दी से आप इसको purchase कर सकते हैं अगर आपको अमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, share और subscribe करना ना पूले